तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए 5th सेमेस्टर के sociology के फर्स्ट पेपर के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की sociology यानी कि समाजशास्त्र की परीक्षा लगी है और वो बीए 5th सेमेस्टर के हैं तो उनको कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं और उसके आंसर भी हैं और आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी इस वीडियो से, ठीक है। और ख़ास बात इस वीडियो की ये है कि क्वेश्चन भी है और उसका आंसर भी है और आपको pdf भी मिलने वाली है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है। sociology का फर्स्ट पेपर है क्योंकि 5th सेमेस्टर में हर सब्जेक्ट के दो पेपर देने होंगे, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे आज के इस वीडियो में और उसके उत्तर सब फर्स्ट पेपर से जुड़े होंगे, sociology फर्स्ट पेपर से जुड़े होंगे, ठीक है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए कि भारत में फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी। ये क्वेश्चन फ्रांसीसी क्रांति और रूस की क्रांति और औद्योगिक क्रांति, ये सब रामबाण क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि हमेशा फंसते हैं, आज तक छूटे ही नहीं, तो हमेशा आते हैं और इस बार भी आएँगे, ठीक है। चलिए तो इसका उत्तर जानते हैं। इसका उत्तर लिखेंगे फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ चौरानबे तक चली थी, ठीक है। देखिए कुछ क्वेश्चन अति लघु उत्तरे में आते हैं, कुछ लघु उत्तरे में आते हैं, कुछ दीर्घ उत्तरे में आते हैं। तो जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछेगा उस हिसाब से आपको उत्तर देना होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका आ सकता है कि फ्रांस, जैसे क्वेश्चन हो सकता है कि भारत में फ्रांसीसी क्रांति कब हुई, इसका विस्तार से वर्णन कीजिए। तो वर्णन कीजिए विस्तार से तो समझ जाइए इसको आपको लॉन्ग में लिखना है, डिटेल में, ठीक है। हालांकि जब आप पेपर देने जाएंगे तो वहाँ पर सब पोर्शन अलग अलग होंगे, अति लघु उत्तर के क्वेश्चन अलग होंगे, उसके बाद फिर लिखा होगा कि लघु उत्तर क्वेश्चन, फिर क्वेश्चन होंगे, फिर उसके बाद हेडिंग दी होगी दीर्घ उत्तर, फिर दीर्घ उत्तर, फिर जैसे कि आपने हर सेमेस्टर में पेपर दिया वैसे ही, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। ये सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ चौरानवे तक चली थी फ्रांसीसी क्रांति, और अब आपने जान लिया कब से कब तक चली थी। अब फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य उद्देश्य क्या था, फ्रांसीसी क्रांति आई क्यों, ठीक है, इसके उद्देश्य बताइए। तो चलिए जानते हैं फ्रांसीसी क्रांतिकारियों का मुख्य उद्देश्य था, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे कि फ्रांस में राजशाही शासन और प्राचीन शासन को उखाड़ फेंकना और एक गणतांत्रिक सरकार की स्थापना करना ही फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य उद्देश्य था। यानी कि फ्रांस में जो था वो राजशाही, यानी कि जो राजा हुआ करते थे पहले, उनका ही पूरा हल्ला बोल था, उनका ही शासन चलता था, ठीक है, उन्हीं का पूरा माहौल था, ठीक है। वो एक तरीके से राजा हुआ करते थे और प्रजा को अपने हिसाब से वो लोग हैंडल करते थे, मतलब कि राजाशाही शासन था, ठीक है। और प्राचीन शासन यानी कि पुराने समय का शासन था। तो जो फ्रांस के लोग थे ये राजशाही वाला शासन और प्लस पुराने समय का जो शासन था इसको उखाड़ कर फेंकना चाहते थे कि ये अब ख़त्म करो ये शासन, इन्होंने हमारे ऊपर बहुत सारे जुल्म कर लिए हैं, बहुत सारा शासन हम पे चला लिया है, अब इसको हम उखाड़ फेंकेंगे, अब ये नहीं चलेगा, अब एक गणतांत्रिक सरकार की स्थापना होगी, ठीक है। गणतांत्रिक का मतलब हो गया, ध्यान से सुन लीजिए, तो गणतांत्रिक सरकार का मतलब होता है कि राजनीतिक संरचना। इसके अंदर क्या होता है, जो भी आम पब्लिक हम आप लोग जो रहते हैं वो हमारे पास कुछ पावर्स होते हैं, ठीक है, और हमारे पास कुछ अधिकार से होते हैं, जिसके माध्यम से हम कोई भी पार्टियाँ जो अलग अलग खड़ी होती हैं उनमें से किसी को हम सिलेक्शन कर सकते हैं अपने जिस हिसाब से हमको सुविधाएँ मिल रही नहीं मिल रही हैं, तो उस हिसाब से हमारी जो भी इच्छा है उस पार्टी को मोड़ दे सकते हैं, जैसे कि भारत में है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका बेसिक परिचय, ओके। उसके बाद फ्रांस की क्रांति के कुछ कारण थे। अभी उद्देश्य जाना, पहले तो आपने जाना कि इस कब से कब तक चली, फिर आपने जाना कि भैया इसके उद्देश्य क्या थे। अब जानिए कारण किस वजह से हुई। तो इसका कारण यह था कि राजाओं की मनमानी, यानी कि जो राजा लोग थे, रहते थे, पहले क्या था, पहले राजा राज करे, उसके बाद अंग्रेजों ने राज किया, उसके बाद फिर जाके आजकल <laughs> देखते हैं आप लोगों राजनीति व्यवस्था आ गई तो नेता लोग राज कर रहे हैं। तो पहले क्या था कि राजाओं की मनमानी चलती थी, जो चाहते थे जिस प्रजा को बिना उनको पैसा दिए या फिर उनको बिना जो उनका हक है वो उनको बिना दिए उनसे काम कराते थे, और उनकी ज़मीन या फिर उनका जो भी चीज़ था वो अपने में कर लेते थे, उनको बस खाना पीना से मतलब था, खाना देते थे ताकि वो ज़िंदा रहें और काम करते रहें। तो राजा की मनमानी थी। राजाओं द्वारा अपव्यय वो बहुत सारा आ, मतलब कि समस्याएँ उत्पन्न करते थे, बहुत तरीके से दंडित करते थे, परेशान करते थे, ठीक है, उन पे अपना पूरा शासन चलाते थे। व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अभाव था, अगर आप आप स्वतंत्र नहीं थे, आप कहीं अपनी इच्छा पे जा नहीं सकते थे, अपनी इच्छा पे कुछ कर नहीं सकते थे, अपना कोई बिजनेस नहीं कर सकते थे, कुछ अपना अलग ठीक है, नौकरी नहीं कर सकते थे, कहीं जा नहीं सकते थे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी। उसके बाद प्रांतों में असमानताएँ थी, समान मतलब कि समानताएँ नहीं थी प्रांत में, ठीक है, असमानताएँ थी। उच्च वर्ग के विशेष अधिकार थे, जो मतलब कि ऊँचे जात के लोग थे या फिर जिनके पास पैसा था उनके पास कुछ अलग अधिकार थे, ठीक है। और जबकि जो गरीब प्रजा थी उसके पास अधिकार ही नहीं थे कि वो कुछ कर सके। सेना में असंतोष था, जो राजा की सेना होती थी उसमें वो संतोष नहीं होते थे क्योंकि उनको उनके हिसाब से उनको पगार नहीं दी जाती थी, उनको सुविधाएँ नहीं मिलती थी। फिर अगला है कि अमेरिकी का स्वाधीनता संग्राम और जनता का आर्थिक शोषण, ठीक है, जनता का आर्थिक शोषण किया जाता था फाइनेंशियली रूप से, मतलब आर्थिक का मतलब फाइनेंशियल रूप से उनको पैसा नहीं दिए जाते थे या फिर उनके हक की चीज़ें जो उनको चाहिए उनको नहीं मिल पाती थी, आर्थिक पैसे, रुपये, धन दौलत, ये सब चीज़ें। तो ये कुछ प्रमुख कारण थे जिसकी वजह से फ्रांस की क्रांति आई, ठीक है। उद्देश्य जान लिया, कारण जान लिया, ठीक है। और फ्रांस की क्रांति के समय राजनीतिक जो स्थिति थी वो कैसी थी उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो उत्तर लिखेंगे कि फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस पर लुई सोलहवें का शासन था, जो कि सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में अपने पितामह की मृत्यु के बाद वह कठिन परिस्थिति में सिंहासन रूढ़ हुआ, मतलब कि सिंहासन पर बैठा। उस समय राजकोष रिक्त था, राजा के ऊपर अत्यधिक ऋण भार था, मतलब कि बहुत कर्जा था, ठीक है, राजा के ऊपर। तो ये थी राजनीतिक स्थिति फ्रांस की क्रांति के समय में राजा की, ठीक है।
ओके, उसके बाद आपने राजनीतिक जान लिया। अब क्वेश्चन हो सकता है कि फ्रांस की मतलब कि फ्रांस की क्रांति के समय राजनीतिक स्थिति तो जान लिया। अब जान लीजिए फ्रांस की मतलब कि जो क्रांति के समय सामाजिक परिस्थिति या फिर सामाजिक स्थिति कैसी थी। तो उत्तर लिखेंगे, फ्रांसीसी समाज तीन संपदाओं में विभाजित था। प्रथम स्टेट में पादरी वर्ग शामिल था, दूसरे स्टेट में कुलीन वर्ग से बना था और तीसरे स्टेट में पूंजीपति यानी कि मध्यम वर्ग और किसान सहित आम लोग शामिल थे। ओके, प्रथम और द्वितीय स्टेट को करों से छूट और सरकार, सेना और चर्च में प्रमुख पदों पर नियंत्रण जैसे विशेष अधिकार प्राप्त थे। मतलब कि प्रथम और द्वितीय स्टेट के जो थे उन पर कर यानी कि जो टैक्स लगते थे उसे छूट था और सरकार, सेना और जो मतलब कि सरकार होती थी, सेना होती थी, वो प्रमुख पद पर नियंत्रण था, उनको विशेष अधिकार प्राप्त थे जो प्रथम और द्वितीय स्टेट के लोग थे, ठीक है, जो जनता थी। उनके पास ज़मीन का एक बड़ा हिस्सा भी था। जो द्वितीय और प्रथम स्टेट के अंतर्गत लोग आते थे उनको टैक्स से मुक्ति थी, उनके पास सेना का भी सुविधा थी, उनको कुछ अलग अधिकार, विशेष अधिकार प्राप्त थे जो आम जनता को नहीं थे और उनके पास ज़मीन भी बहुत थी। और दूसरी और तीसरी स्टेट को गंभीर सामाजिक और आर्थिक असमानता का सामना करना पड़ा। वे भारी करों यानी कि बहुत ज़्यादा टैक्स जिनको बोला जाता है, ठीक है, उन करों का बोझ उठाते थे। शिक्षा और नौकरी के अवसर तक उनकी पहुँच सीमित ही थी, मतलब कि वो पढ़ाई भी नहीं कर सकते थे और कर भी सकते थे तो लिमिटेड ही, ठीक है। और नौकरी के लिए वो कहीं पर जा नहीं सकते थे या फिर नौकरी के लिए उनको अपॉर्चुनिटी यानी कि ऑफ़र ही नहीं मिलता था और अक्सर गरीबी में ही रहते थे। भाई अगर आप शिक्षा नहीं ग्रहण करेंगे, नौकरी नहीं करेंगे, कोई बिजनेस नहीं होगा तो गरीब तो ही रह जाएँगे, आपका कोई इनकम का सोर्स ही नहीं रहेगा। तो ये मुख्य कारण था द्वितीय और तृतीय, तृतीय, दूसरे और तीसरे स्टेट के सामाजिक लोगों का। समानता, स्वतंत्रता और लोकप्रिय संप्रभुता के प्रबुद्ध विचार शिक्षित मध्यम वर्ग के बीच फैलने लगे और जिससे तीसरे स्टेट में असंतोष बढ़ने लगा, ठीक है। तो ये वाला मत ध्यान दीजिएगा आप, यही ऊपर पहला, दूसरा और दूसरा और तीसरा ये ध्यान दीजिएगा बस, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे फ्रांस की क्रांति के समय सामाजिक स्थिति के बारे में या परिस्थिति के बारे में। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब क्वेश्चन है कि आर्थिक परिस्थिति कैसी थी। देखिए तीनों स्थिति जान लीजिए क्योंकि कोई भी आ सकता है और आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है, तीनों के बारे में। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि क्रांति से पहले फ्रांस को गंभीर आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा, यानी कि पैसे से, रुपये से कमज़ोर हो गए थे, कर्ज हो गया था, ठीक है। और अमेरिकी क्रांति के समर्थन सहित राजशाही के अत्यधिक खर्च के कारण देश भारी कर्ज में डूब गया था। मतलब कि जो राजशाही सरकार था या फिर राजशाही शासन था वो लोग बहुत ही सुविधाएँ देखते थे, बहुत सारी फैसिलिटी उनको चाहिए और महंगी महंगी चीज़ें चाहिए, तो इस वजह से खर्च ज़्यादा हो गया और खर्च ज़्यादा होने की वजह से जो देश था वो कर्ज में डूब गया था, ठीक है, राजाओं के लोग के कारण, ठीक है। और कर कर जो था यानी कि जो लोन था या फिर आप कह सकते जो, ठीक है, टैक्स था, ठीक है, बोझ मुख्य रूप से तीसरे स्टेट पर पड़ा, जो पहले से ही अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। तो तीसरे स्टेट के जो लोग थे वो अपनी ज़रूरत पूरा करने के लिए मतलब कि संघर्ष कर रहे थे, स्ट्रगल कर रहे थे, ठीक है, कोशिश कर रहे थे। और ये जो कर का बोझ है यानी कि जो टैक्स का बोझ है, ये मुख्य रूप से तीसरे स्टेट की जो जनता थी उन पर पड़ा, ठीक है। आर्थिक मंदी के कारण उन्हें रोटी की ऊंची कीमतों और बेरोजगारी का सामना करना पड़ा। मतलब कि उनको रोटी खाने के लिए भी उनको ज़्यादा परिश्रम और ज़्यादा पैसों की ज़रूरत थी और वो पैसे उनको देने पड़ते थे, अधिक मेहनत करनी पड़ती थी, कठिन परिश्रम करना पड़ता था, तब उनको रोटी मिलती थी, जिसको बोला गया है कि ऊंची कीमत अदा करनी पड़ती थी। और जब ये समस्या हो गई तो बेरोजगारी का सामना करना पड़ा। तो इस प्रकार लिखेंगे आर्थिक परिस्थिति के बारे में। ओके, मेन पॉइंट यही था, बाकी आप और भी नीचे देख सकते हैं, लिखा है, पढ़ लीजिएगा जब हम आपको पीडीएफ देंगे, ठीक है। लेकिन जो जो क्वेश्चन बताएं इनको ध्यान से पढ़ेंगे इन्हों को। अगला कि प्रत्यक्षवाद की विशेषताएं बताइए। प्रत्यक्षवाद में आपको लिखना है कि प्रत्यक्षवाद की कुछ विशेषताएं जो कि निम्नवत हैं। यहाँ पर यही बताया गया कि यहाँ पर मतलब कि प्रत्यक्षवाद की विशेषताएं निम्नवत है, जो कि काम्ट यानी कि अगस्त काम्ट एक प्रमुख विद्वान है, इनके अनुसार है। तो लिखेंगे पहला कि प्रत्यक्षवाद का मानना है कि जिस प्रकार प्राकृतिक घटनाएं आकस्मिक नहीं होती हैं बल्कि बल्कि निश्चित नियमों के अनुसार घटित होती हैं। तो प्रत्यक्षवाद का मानना यह है कि जिस प्रकार जो प्राकृतिक घटनाएं होती हैं यानी कि जो नेचुरल होती हैं वो आकस्मिक नहीं होती बल्कि निश्चित नियमों के अनुसार घटती है। मतलब कि जब बरसात आ गई तो सिंपल सी बात है कि बरसात में बाढ़ आ सकती है, ठीक है। गर्मी ज़्यादा होगी तो आप सब, मतलब कि जब गर्मी का मौसम आएगा तो आप लोगों को मालूम है कि पारा हाई होगा। जब ठंडी आएगी तो आप सभी को मालूम है कि जो टेम्परेचर है वो एकदम लो हो जाएगा। तो उसी तरह जैसे प्राकृतिक घटनाएं जो हैं जिनके बारे में कुछ निश्चित तय है कि भाई ठंडी में ठंडी होगी, ठंडी के सीज़न में, गर्मी के सीज़न में गर्मी होगी, बरसात के सीज़न में बरसात होगी। उसी तरह आ, जो मतलब कि जो इसके नियम थे प्रत्यक्षवाद के, उसी प्रकार सामाजिक घटनाएं भी स्वतः स्फूर्त नहीं होती हैं। प्रकृति का अंग होने के कारण समाज में सामाजिक परिघटनाएँ भी कुछ नियमों के आधार पर घटती होती हैं और इन नियमों का वास्तविक अवलोकन, परीक्षण और प्रयोग द्वारा खोजा जा सकता है। मतलब कि जो समस्याएँ होती हैं इनका निरीक्षण किया जाता है, परीक्षण किया जाता है और इनके बारे में आकलन लगाया जाता है, तब हमें पता चलता है, फिर हमें तब खोज पाते हैं कि वाकई में समाज में जो घटनाएँ घट रही हैं किस वजह से घट रही हैं, समस्या क्या है, रीजन क्या है, ठीक है, और इसके उपचार क्या हैं, ये किस लिए हो रहा है, तो ये सब चीज़ें इसमें आपको जानकारी मिलेगी, ठीक है। उसके बाद दूसरा है, प्रत्यक्षवाद न केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से संबंधित है बल्कि वैज्ञानिक पद्धति से भी संबंधित है। अर्थात प्रत्यक्षवाद के अंतर्गत घटनाओं का अध्ययन मनमाने ढंग से नहीं किया जा सकता, इसके लिए एक निश्चित वैज्ञानिक तरीका अपनाया जाता है। मतलब प्रत्यक्षवाद में ये कहा गया है कि केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से संबंधित नहीं बल्कि वैज्ञानिक जो पद्धति हैं, जो इनके नियम हैं, उनसे संबंधित है। इसका कहने का मतलब ये है कि प्रत्यक्षवाद के अंतर्गत कोई घटनाओं का अध्ययन अपने आप तरीके से नहीं कर सकते हैं, मनमाने तरीके से नहीं कर सकते हैं, बल्कि उसको एक स्टेप बाय स्टेप जो एक वैज्ञानिक का पैटर्न बनाया गया है, तरीका बनाया गया है, उस हिसाब से करते हैं या फिर उस हिसाब से किया जाना चाहिए। ये हो गया सेकेंड विशेषताएं। तीसरा है विशेषताएं प्रत्यक्षवाद की कि प्रत्यक्षवाद स्वयं को धार्मिक और दार्शनिक विचारों से दूर रखता, मतलब कि धर्म और दर्शन से दूर है, और वैज्ञानिक अध्ययन प्रणाली के माध्यम से स्वयं को वास्तविक ज्ञान से संबंधित मानता, मतलब कि ये सिर्फ और सिर्फ वैज्ञानिक पद्धति को अपनाता है, न कि धार्मिक और दार्शनिक को अपनाता है। वह किसी भी निरपेक्ष विचार को स्वीकार नहीं करता है क्योंकि सामाजिक जीवन में परिवर्तन स्वाभाविक है, मतलब कि समाज में तो परिवर्तन स्वाभाविक है या फिर इंसान के जीवन में भी परिवर्तन स्वाभाविक है, ये सब कॉमन चीज़ें हैं, ठीक है। ये परिवर्तन भाई ए, आप लोगों को मालूम ही होगा, नहीं मालूम तो ध्यान से सुन लीजिए। परिवर्तन प्रकृति का नियम है, ठीक है। समय समय पर परिवर्तन होते रहते, वो चाहे जिस भी क्षेत्र में हो, ठीक है। तो इस अर्थ में प्रत्यक्षवाद वास्तविक अवलोकन, परीक्षण और प्रयोग के माध्यम से वास्तविक ज्ञान प्राप्त करने पर बल देता है। तो इस प्रकार लिखेंगे तीसरा। और उसके बाद क्वेश्चन अगला आ जाएगा कि अगस्त काम्टे के प्रत्यक्षवाद के सिद्धांत बताइए। तो अगस्त काम्टे की फिगर पिक्चर देख लीजिए, फोटो कुछ ऐसे ही थे, ब्लैक एंड व्हाइट थे, ठीक है। और इनके कुछ प्रत्यक्षवाद के सिद्धांत हैं, ध्यान सुनेंगे। काम्ट के प्रत्यक्षवाद का जन्म, मतलब काम्ट जो है अगस्त काम्टे, इनको प्रत्यक्षवाद का जन्मदाता कहा जाता है। काम्ट के अनुसार प्रत्यक्षवाद का अर्थ विज्ञानवाद है। काम्ट का विचार है कि समग्र ब्रह्मांड अपरिवर्तनीय प्राकृतिक नियमों द्वारा व्यवस्थित तथा निर्देशित होता है और यदि इस नियमों को हमें समझना है तो धार्मिक या तात्विक आधार पर नहीं, अपितु विज्ञान की विधियों द्वारा समझा जा सकता है। ध्यान सुनेंगे, वैज्ञानिक विधि यानी कि वैज्ञानिक जो पैटर्न है, जो तरीके हैं, उन विधियों, निरीक्षण, परीक्षण और प्रयोग और वर्गीकरण की एक व्यवस्थित कार्य प्रणाली होती है, उन्हीं के माध्यम से जाना जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका परिचय। उसके बाद अगला प्रश्न है कि मतलब कि इसी में है कि इस प्रकार निरीक्षण, परीक्षण और प्रयोग वर्गीकरण पर आधारित वैज्ञानिक विधियों के द्वारा सब कुछ समझना और उससे ज्ञान प्राप्त करना ही प्रत्यक्षवाद है। तो ये प्रत्यक्षवाद की परिभाषा है जो कि अगस्त काम्टे ने प्रस्तुत की है, ठीक है। एक दो बार वीडियो देख लेंगे, तीन बार, तो आपको खुद ही अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन है, बाकी और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन धीरे धीरे करके हम आपके एग्जाम की तैयारी कराएंगे ताकि आपको समस्या भी ना हो और आप वीडियो पूरा देखें ताकि आपको अच्छे समझ में आए। मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप दो से तीन बार वीडियो देख लेंगे और जो जो मैंने प्रश्न बताया अगर आप इनको अच्छे से तैयार कर लेंगे तो काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको परीक्षा में आपको हेल्प मिलेंगे, ठीक है। और हालांकि बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनको आगे वाले वीडियो हम आपको कवर कराएंगे। आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेली व्हाट्सअप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन होकर प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।